बिस्मिल्ला रह्मानी रहीम, अस्सलाम उलेकुम, वेलकम टू स्माइली फूड और मैं हूँ नाहिद और आज हम बनाएगे बिल्कुल बाजार जैसी चटपटी, खटी, मीठी भेल पूरी भेल चाट केसी बनी है सबाग साथ? वह बनी है इस्ट्रिट जैसी भेल बनाने के लिए देखें, यहाँ पर हमने उबले हुए आलू लिये है, जिसे इस तरह से कात लिया है आलू के बिना तो भेल बनी नहीं सकती, तो आलू ले ले गया हूँ बारी कटी भी टमाटर ले रहे हैं इसमें अब इसमें बारी कटी भी प्यास दालेगे एक बारी कटी भी हरी मिर्ट दालेगे अब इसमें बारी कटा हुआ हरा धनिया दालेगे अब इसमें मैं नमक डाल रहे हूँ, तो आगे हम चेवडा और सेव भी डालेगे, तो नमक को आप देखकर डाले अब इसमें एक चमच काला नमक एट करेगे एक चमच चाट मसाला अब इसमें मैं बाजार के सेव मुर्मुर एट कर रहे हूँ इसमें थोड़ी सेव भी है यहाँ पर कोई मेजरमेंट नहीं है आप अपने स्वात के हिसाब से कम या ज्यादा भी डाल सकते हो यह मेरे पास मिक्स चेवडा है इसमें गाठी है, सेव, मुफली, मकाई है तो इसमें सबी तरह का फ्लेवर है जिससे हमारी भेल, जिस तरह से स्ट्रीट में लारी वाले भाईया पास मिलती है बस उसी तरह का टेस्ट आएगा आपके पास कोई भी फ्लेवर का खटा, मीठा, तीखा, चेवडा हो उसे आप ले सकते हो अब मैं इसमें बारिक से वेट कर रही हूँ अब यहाँ पर मेरे पास पानी पूरी की पूरिया है मैं वो ले रही हूँ, आपके पास पापड़ी हो ता आप वो भी डाल सकते हो अब मैं इसमें लहसन और लाल मिर्च की चटनी डाल रही हूँ आप चाहो तो लाल मिर्च पाउडर भी ले सकते हो यहाँ मैं हरे धनिये की चटनी डाल रही हूँ मेरे गर लाइट नहीं थी तो मैंने चौपर में बनाया है आप इसे मिक्सी में ही बनाईएगा अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ इमली की चटनी जो बहुत ही जरूरी है तबी तो खटा मीठा स्वाद आता है तो अगर आपको कम पसंद है कम डालिए ज्यादा पसंद हो ज्यादा डालिए बिना इमली के चटनी के भी आप बना सकते हो लेकिन असली जो बाजार वाला तरीका है तो इसमें तो ये इमली की चटनी पढ़ती ही है आप चाहो तो एक निम्बू का रजबी डाल सकते हो देखिए सबी चीजों को मैंने डाल दिया है अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेगे जो भी चीज़े आपको कम या ज्यादा लगे आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दे इसे बनाना बहुत ही आसान है बस सामान होना चाहिए तो लीजिए हमारी बिल्कुल स्ट्रेटी स्टाइल चटपटी खटी मीटी भेलपूरी तैयार है तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं अब उपर से थोड़ी सी सेव डाल देते हैं अब उपर से खटी मीटी इमली की चटनी डाल देते हैं अब इसमें थोड़ी सी पियाज और थोड़ा हरा धनिया डाल देते हैं जिससे की इसका लुक एकदम स्ट्रीट स्टाइल का आएगा बिसमिल्लाए रह्माने रही अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा दुआओं में मुझे याद रखिएगा फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ अल्ला हाफिज हमारी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना बया और आपिस